हेलो, मैं हूं विशेष। स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel VISHESH EDUCATION पर। आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को लेकर बात करने वाले हैं वो जो टॉपिक है वो my Best Friend essay को लेकर है। तो आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम Best Friend पर एसे जो है किस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। और ऐसे लिखना ही नहीं बल्कि उसे हेडिंग के साथ लिखना सीखेंगे और ये सीखेंगे कि हम किस तरह की हेडिंग में कौन-कौन सी बातें लिख सकते हैं जिससे हमारा जो एसे है पढ़ने में और देखने में बहुत ही शानदार लगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने आप लोगों को कल के वीडियो में ही बताया था कि जिस भी टॉपिक पर आप लिख रहे हैं ऐसे, ठीक है, उसके बारे में अगर आपको कोई कोटेशन याद है तो आप उसको ज़रूर लिखिए, ठीक है। एक कोटेशन का बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है पढ़ने वाले पर और जो हमारे एसे को जांचता है, जो एग्जामिन करता है, एग्जामिनर पर बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो आज का जो कोटेशन है Best Friend को लेकर, तो a friend in need, a friend in need कि ज़रूरत के समय जो मित्र काम आता है is a friend indeed. तो वास्तव में सच्चा मित्र वही होता है। तो हमारे जीवन में हमारे बहुत से मित्र होते हैं, लेकिन सभी मित्र ज़रूरत के समय हमारे काम नहीं आते हैं। तो हम उन्हीं मित्र को, उन्हीं लोगों को अपना मित्र कह सकते हैं जो हमारे ज़रूरत के समय काम आते हैं, जो हमारे दुखों में हमारी मदद करते हैं, ठीक है। तो वो क्या कहलाता है, एक सच्चा मित्र कहलाता है, वास्तविक मित्र कहलाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम जो हेडिंग डालेंगे, कौन सी हेडिंग डालेंगे, इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो a friend is a person, एक जो मित्र होता है वो एक ऐसा व्यक्ति होता है होम वन लाइक, जिसे कोई व्यक्ति पसंद करता है, रेस्पेक्ट, उसका सम्मान करता है, एंड मीट्स ऑफन, और अक्सर मिलता है। तो ये तो डेफिनेशन है फ्रेंड की, आखिर एक फ्रेंड होता क्या है। तो एक फ्रेंड जो होता है, एक जो मित्र होता है, वो एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसे हम अक्सर पसंद करते हैं, मिलते हैं, उसका, उसकी इज्जत करते हैं, ठीक है। फ्रेंडशिप is the feeling, मित्रता एक ऐसी भावना है डैट ज्वाइंस, जो जोड़ती है, the hearts of two friend, दो मित्रों के हृदयों को, ठीक है। तो एक जो मित्र होता है वो एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसे हम पसंद करते हैं, जिसकी हम इज्जत करते हैं या जिसके साथ हम अक्सर मिलना पसंद करते हैं, वो हमारा क्या होता है, मित्र होता है। और मित्रता जो होती है वो एक ऐसी फीलिंग है, एक ऐसी भावना है जो क्या करती है, दो मित्रों के हृदयों को जोड़ती है, ठीक है। Friendship is based on true love, मित्रता जो होती है सच्चे प्रेम पर आधारित होती है, ठीक है। तो कोई भी व्यक्ति हमारा मित्र तभी बन पाएगा जब हमारे विचार उससे मिलेंगे, जब हम उसको पसंद करेंगे, ठीक है। तो मित्रता जो होती है वो सच्चे प्रेम पर आधारित होती है। अ ट्रू फ्रेंड, एक जो सच्चा मित्र होता है, is selfish. Selfish का मतलब जिसके अंदर स्वार्थपन ना हो, निस्वार्थ होती है, ठीक है, निस्वार्थी कह सकते हैं, ठीक है, जिसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई लालच ना हो, किसी भी प्रकार का कोई भी स्वार्थ ना हो, ठीक है। तो he helps his friend in the time of need. तो फ्रेंड जो होता है वो अपने दूसरे मित्र की मदद करता है ज़रूरत के समय, तो उसे हम अपना मित्र कहते हैं। ही एडवाइसेस अस, वह हमें सलाह देता है टू एक्ट राइट, सही काम करने के लिए। But it is very difficult, लेकिन बहुत ही मुश्किल बात है ये, to find a true friend in the world, संसार में एक सच्चे मित्र को ढूंढ पाना, ठीक है। तो संसार में सच्चे मित्र का मिलना बहुत ही मुश्किल बात है ये। तो एक जो मित्र जो होता है वो एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसे हम पसंद करते हैं, जिसकी हम इज्जत करते हैं और जिससे अक्सर मिलते रहते हैं, वो हमारा क्या होता है, मित्र होता है। मित्रता जो होती है वो एक ऐसी फीलिंग है, ऐसी भावना है जो दो मित्रों के हृदयों को जोड़ती है, ठीक है। Friendship is based on true love, मित्रता जो है सच्चे प्रेम पर आधारित होती है, सच्चे प्रेम के कारण ही मित्रता होती है। ए ट्रू फ्रेंड, एक जो सच्चा जो मित्र होता है, एक जो वास्तविक मित्र होता है, वो निस्वार्थी होता है, उसके अंदर कोई लालच नहीं होता, कोई स्वार्थ नहीं होता किसी से मित्रता निभाने के लिए। और एक जो सच्चा मित्र होता है वो हेल्प, सहायता करता है his friend, अपने मित्र की, इन टाइम ऑफ नीड, ज़रूरत के समय। तो ज़रूरत के समय जो सच्चा मित्र होता है वो हमेशा अपने मित्र की सहायता करता है। और जो सच्चा मित्र होगा वो हमेशा सलाह देगा हमें टू एक्ट राइट, सही काम करने के लिए। तो जो सच्चा मित्र होता है वो कभी भी किसी गलत काम में साथ नहीं देगा, बल्कि वो हमको समझाएगा कि ये काम गलत है, हमें यह नहीं करना चाहिए। But it is very difficult, लेकिन बहुत ही मुश्किल हो जाता है to find a true friend in the world, संसार में सच्चे मित्र को पाना, उसको ढूंढना, ठीक है। ये तो बात हुई फ्रेंड को लेकर। अब हम बताएँगे कि आखिर ट्रू फ्रेंड है कौन। I have many friends, मेरे कई मित्र हैं, but I like Aryan most, लेकिन मैं आर्यन को ज़्यादा पसंद करता हूँ सभी मित्रों में। He is my best friend, कारण क्या है, क्योंकि वह मेरा सबसे अच्छा मित्र है। He is a student of class ten, class ten का स्टूडेंट है, विद्यार्थी है वो। We go to school together, together माने साथ साथ, हम सभी लोग, हम दोनों लोग साथ साथ स्कूल जाते हैं। We sit on the same bench, हम लोग एक ही बेंच पर बैठते हैं। We study and play together, साथ साथ पढ़ाई करते हैं, साथ साथ खेलते हैं, ठीक है।
He belongs to a good family वह एक अच्छे परिवार से संबंध रखता है, यानी कि उसका जो परिवार है, वो बहुत ही अच्छा है। His father is a college teacher उसके जो पिता हैं कॉलेज में टीचर हैं, अध्यापक हैं। His mother is a house wife उसकी जो माँ है, गृहिणी है। हाउस वाइफ किसको कहते हैं? वो स्त्रियाँ जो घर पर रहती हैं, घर पर रुकती हैं, घर का काम करती हैं, ठीक है, जो घर संभालती हैं, वो हाउस वाइफ कहलाती हैं, गृहिणियाँ कहलाती हैं। But she is much educated लेकिन वो काफ़ी पढ़ी लिखी हैं। तो यद्यपि वो घर का काम करती हैं, घर में रहती हैं, लेकिन वो काफ़ी पढ़ी लिखी हैं। His brother and sister are also good student तो उसके भाई और उसकी जो बहन है, वो भी अच्छे विद्यार्थी हैं। Aryan is the eldest child Aryan जो है एल्डेस्ट माने सबसे बड़ा। तो आर्यन जो है सबसे बड़ा बेटा, यानी कि लड़का है, उनके परिवार में बच्चा है, आप his parents अपने माता पिता का। तो मान लिया तीन है तो तीन बच्चों में आर्यन जो है वो अपने माता पिता का सबसे बड़ा बच्चा है, यानी कि बड़ा लड़का है। So he is loved and respected इसीलिए सभी लोग उसे पसंद करते हैं, प्रेम करते हैं और उसकी इज़्ज़त भी करते हैं। जो छोटे भाई बहन हैं, वो भी अपने बड़े भाई का सम्मान करते हैं। उसके बाद अगली जो हेडिंग हम लिखेंगे क्वालिटीज़ को लेकर लिखेंगे कि आखिर कौन कौन से गुण हैं। क्योंकि अगर तुमने उसको फ्रेंड बनाया है, तुम्हारा Best Friend है तो उसके अंदर कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ तो होगी ही। तो Aryan has several qualities Aryan में कई गुण हैं। He loves me very much वह मुझे बहुत ही प्रेम करता है। ही ओबेज his elders वह अपने से बड़ों की आज्ञा मानता है। ही रिस्पेक्ट्स his teachers वह अपने अध्यापकों का आदर करता है, उनकी इज़्ज़त करता है। टीचर्स आल्सो लव हिम और अध्यापक भी उसे प्रेम करते हैं। Aryan goes to his class in time Aryan जो है समय पर ही क्लास में जाता है। He is seldom late or absent वो कभी कभार सेल्डम माने क्या होता है? कभी कभार तो कभी कभार ही उसको देर होती होगी या फिर कभी कभार ही वो एब्सेंट होता है। He always comes to school वह हमेशा विद्यालय आता है इन वेल ड्रेस्ड अच्छी तरह से कपड़े पहनकर, यानी कि जो ड्रेस चलती है स्कूल में तो वेल ड्रेस्ड बनकर आता है, ठीक है? पूरी ड्रेस पहनकर आता है, ठीक है? शर्ट पैंट टाई बेल्ट अच्छी तरीके से लगाकर और साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर। He is very hard working hard working माने मेहनती तो वह बहुत ही मेहनती है। He always pays full attention pay माने देना और फुल अटेंशन माने ध्यान, ठीक है? तो अब पूरा ध्यान देता है टू स्टडी अपनी पढ़ाई पर, ठीक है? He never waste his time वह कभी भी अपना समय बर्बाद नहीं करता है। He always stand first in our class और वह हमारे कक्षा में हमेशा क्या आता है? स्टैंड फ़र्स्ट प्रथम आता है। He is bright bright कहते हैं उज्जवल, यानी कि जो होशियार होता है। तो वह होशियार है। He does every he does very well in all the subjects वह सभी विषयों में बहुत ही अच्छा करता है।
He is also very careful about his health वह अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखता है केयरफुल माने ध्यान देना, सतर्क होना। हेल्थ माने स्वास्थ्य तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखता है। He gets up early in the morning वह सुबह जल्दी उठता है and goes out for a walk और बाहर टहलने जाता है। He takes light exercise regularly light माने होता है हल्की एक्सरसाइज में व्यायाम। रेगुलरली माने नियमित रूप से, वह नियमित रूप से कह लो वह प्रतिदिन हल्का व्यायाम भी करता है, ठीक है? इसके बाद अब जो अगली हेडिंग रहेगी कौन सी रहेगी? बिहेवियर, व्यवहार को लेकर। तो Aryan is a boy of good character. Aryan जो है एक अच्छे चरित्र वाला, अच्छे आचरण वाला लड़का है। He is fair and tall, वह दिखने में अच्छा लगता है एंड टाल और वो लंबा है। He is about fifteen, वह लगभग पंद्रह साल का है, ठीक है। आप चाहें तो इसमें जोड़ सकते हैं आगे फिफ्टीन ईयर्स ओल्ड पूरा, ठीक है। He never likes to tell a lie, उसे झूठ बोलना कभी भी पसंद नहीं है। He never believes in cheating people, वह लोगों को धोखा देने में विश्वास नहीं करता है, यानी कि लोगों को कभी भी धोखा नहीं देता है। He is honest and fair, वह ईमानदार है और साफ सुथरे स्वभाव वाला है, ठीक है। फेयर यहाँ पर भी है और यहाँ पर फेयर का मतलब साफ सुथरे स्वभाव वाला, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसको नहीं भी ले सकते, he is honest कर सकते हैं, ठीक है। He is considerate, considerate कहते हैं जिसके अंदर सोच विचार करने की क्षमता बढ़िया हो, ठीक है। He is he does good to all, वह सभी के साथ अच्छा ही करता है, ठीक है। ऑल का मतलब सभी के साथ और गुड माने यहाँ पर भलाई या फिर अच्छाई। तो वह सोच विचार करने वाला व्यक्ति है, ठीक है, और वह सभी के साथ अच्छा करता है। He never expect returns, expect माने क्या होता है? आशा करना, रिटर्न माने वापसी में कुछ, तो वह कभी भी वापस पाने की कुछ भी आशा नहीं करता। For what he does to others, जो भी वह दूसरों के लिए करता है, ठीक है। तो उसका स्वभाव ऐसा है कि अगर मान लिया उसने किसी की मदद की तो मदद के बदले में वह कुछ नहीं चाहता है, ठीक है। रिटर्न का मतलब क्या होता है? बदले में, ठीक है, वापसी में कुछ नहीं चाहता है। तो किसी लालच में वो किसी की मदद नहीं करता है। अगर वो किसी की सहायता करता है तो बिना किसी लालच के उसकी सहायता करता है। वो नहीं चाहता कि मैं इसकी मदद कर दूंगा तो ये हमें इसके बदले कुछ दे, तो ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। तो he looks he always looks happy and cheerful, तो हमेशा प्रसन्न और आनंदित दिखाई पड़ता है। He is kind and gentle, वह दयालु है और सज्जन है, ठीक है। अब उसके बाद हम लिखेंगे उसकी हॉबीज के बारे में। तो he has many hobbies, उसके कई शौक हैं। ही सिंग्स, वह गाता है, एंड पेंट्स, और पेंट भी करता है। वेरी वेल, बहुत ही अच्छी तरह है, तो अच्छी तरीके से गा भी लेता है और पेंटिंग में इसको बहुत ही अच्छी तरीके से आती है। ऑन the play ground, खेल के मैदान में we play games together, हम लोग साथ साथ खेल खेलते हैं। We play hockey, हम लोग हॉकी खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, बास्केटबॉल, और बास्केटबॉल भी खेलते हैं।
Aryan is good at cricket, Aryan जो है क्रिकेट में बहुत ही अच्छा है। He is the captain of the school cricket team, तो स्कूल में जो क्रिकेट टीम है वो उसका क्या है, कैप्टन भी है। He is also much fond of reading biography of great man, और उसे महान लोगों की बायोग्राफी, जीवन की कथाओं को पढ़ने में भी काफ़ी वो शौकीन है। तो इसका मतलब यह है कि उसे महान लोगों की जीवनियाँ पढ़ना बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। तो अब हमारी ये लास्ट हेडिंग है कंक्लूजन वाली, ठीक है। कंक्लूजन जो हेडिंग वो लास्ट में लिखी जाती है। तो उसमें बताना है कि आखिरकार इन सब अच्छाइयों के बाद, बुराइयों के बाद, या जो मैनर्स हैं, जो बिहेवियर जो है, ठीक है, आप उसका सब निष्कर्ष निकल कर क्या आता है। I am fortunate, मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ, टू हैव ए फ्रेंड, कि मुझे एक मित्र मिला है लाइक आर्यन, आर्यन के तरीके से। He wants to become an I S officer, वो एक आई एस ऑफिसर बनना चाहता है, ठीक है। उसकी क्या इच्छा है, एक आई एस ऑफिसर बनने की, ठीक है। May God grant him his wish one day, तो भगवान उसकी इच्छा एक दिन पूरी करें। तो उसकी जो इच्छा है आई ए एस बनने की, तो भगवान उसकी इस इच्छा को जरूर पूरा कर दें। एंड then, और तब I shall be the happiest man on earth, मैं इस दुनिया में, इस पृथ्वी पर सबसे खुश व्यक्ति होऊँगा। He rules in my heart, वह मेरे हृदय में निवास करता है। हृदय में शासन करना, रूल माने शासन करना, मतलब वो मेरे दिल में बसता है। And I love him more than my life, और मैं उसे अपने जीवन से भी ज़्यादा प्रेम करता हूँ। I am proud of my friend, मुझे अपने मित्र पर गर्व है, ठीक है। तो अब हम फिर से एक बार इसको जो है स्टार्टिंग से पढ़ लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको हिंदी जो मीनिंग है अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। तो माय Best Friend, मेरा प्रिय मित्र। तो अ फ्रेंड इन नीड, जरूरत के समय जो मित्र काम आता है, ये जब फ्रेंड इन नीड, वही सबसे अच्छा मित्र कहलाता है। तो a friend is a person, एक जो मित्र होता है वो एक ऐसा व्यक्ति होता है होम we likes, जिसे हम पसंद करते हैं, रिस्पेक्ट, जिसकी हम इज्जत करते हैं, एंड मीट्स ऑफन, और जिससे हम अक्सर मिलते हैं। तो एक मित्र जो होता है वो एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसे हम पसंद करते हैं, उसकी इज्जत करते हैं और उससे अक्सर मिलते रहते हैं, तो वो व्यक्ति क्या कहलाता है, हमारा मित्र कहलाता है। Friendship is the feeling, friendship जो होती है, ठीक, मित्रता जो होती है वो एक ऐसी फीलिंग है, एक ऐसी भावना है That joins the heart of two friends जो दो मित्रों के हृदयों को बांधती है, जोड़ती है आपस में। मित्रता जो होती है, वो एक ऐसी भावना है जो दो मित्रों के हृदयों को जोड़ती है। Friendship is based on true love मित्रता किसी से तभी होती है जब सच्चा प्रेम होगा। तो सच्ची जो मित्रता है वो सच्चे प्रेम पर आधारित होती है। और ट्रू फ्रेंड is selfish एक जो सच्चा मित्र होता है कैसा होता है वो? वो सेल्फलेस कैसा होता है वो? निस्वार्थी होता है। He helps his friend in the time of need तो वह ज़रूरत के समय अपने मित्र की सहायता ज़रूर करता है। He advises him to act right तो हमेशा सलाह देता है अपने मित्र को सही काम करने के लिए। But it is very difficult to find a true friend in the world लेकिन संसार में एक सच्चा मित्र मिल पाना बहुत ही कठिन होता है। I have many friends मेरे बहुत सारे मित्र हैं but I like Aryan most लेकिन मुझे आर्यन जो है वो सबसे ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर आप अपने Best Friend का नाम लिख सकते हैं। He is my best friend वह मेरा सबसे अच्छा मित्र है। He is a student of class ten तो कक्षा दस का विद्यार्थी है। We go to school together हम लोग साथ साथ स्कूल जाते हैं। We sit on the same bench हम लोग एक ही बेंच पर बैठते हैं। We study and play together एक साथ पढ़ाई करते हैं, एक साथ खेलते हैं। He belongs to a good family उसका जो परिवार है बहुत ही अच्छा है, वह एक अच्छे परिवार से संबंध रखता है। His father is a college teacher उसके जो पिता हैं कॉलेज के एक टीचर हैं, अध्यापक हैं। His mother is a housewife उसकी जो माँ है गृहिणी है, ठीक है। But she is much educated लेकिन वो काफ़ी पढ़ी लिखी हैं। His brother and sister are also good student उसके भाई और जो बहन जो है वो भी काफ़ी अच्छे विद्यार्थी हैं। Aryan is the eldest child of his parents Aryan जो है अपने माता पिता का सबसे बड़ा बेटा है। So he is loved and respected most इसीलिए उसका सम्मान भी काफ़ी किया जाता है और लोग उसे काफ़ी चाहते भी हैं। उसके बाद क्वालिटीज़ कि उनमें क्या क्या खासियत है क्या क्या गुण हैं फेवरेट जो Best Friend है उसमें। आर्यन हैज़ सेवरल क्वालिटीज़ या मैनी क्वालिटीज भी लिख सकते हैं। आर्यन में बहुत सारे गुण हैं। He loves me very much सबसे पहली बात तो मुझे बहुत ही प्रेम करता है वो। ही ओबेज his elders वह अपने बड़ों की आज्ञा मानता है, उनका कहना मानता है। ही रिस्पेक्ट his teachers वह अपने अध्यापकों का सम्मान करता है। टीचर्स आल्सो लव हिम अध्यापक भी उसे पसंद करते हैं। Aryan goes to his class in time Aryan समय पर अपनी कक्षा में जाता है। He is seldom late or absent कभी कभार ही शायद वो देर हो जाती हो उसको, या कभी कभार ही शायद वो एब्सेंट हो जाता था, अनुपस्थित हो जाता हो।
He always come to school in well dress, वो हमेशा अच्छी ड्रेस पहनकर यानी कि अच्छे तरीके से स्कूल आता है, साफ एकदम ड्रेस पहनकर, टाई बेल्ट सब लगाकर अच्छी तरीके से आता है। He is very hard working, बहुत ही मेहनती है वो। He always pays full attention to his study, हमेशा वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान देता है। He never waste his time, कभी भी अपना समय बर्बाद नहीं करता है। He always stand first in our class, वो हमेशा हमारे कक्षा में प्रथम आता है। He is bright, वह बहुत ही बुद्धिमान है। He does very well in all the subject, सभी विषयों में वो सबसे अच्छा काम करता है। He is also very careful about his health, अपने स्वास्थ्य का भी काफ़ी ध्यान रखता है वो। He gets up early in the morning, इसीलिए वो सुबह जल्दी उठता है और goes out for a walk, और टहलने के लिए जाता है। He takes light exercise regularly, और वो नियमित तौर पर क्या है, हल्के व्यायाम जो है, रेगुलर एक्सरसाइज माइल्ड जो है, अच्छी तरीके से हल्का व्यायाम करता है रोज। His behaviour, उसका व्यवहार। Aryan is a boy of good character, Aryan जो है एक अच्छे गुणों वाला लड़का है। He is fair and tall, वह सुंदर है और लंबा है। He is fifteen, पंद्रह साल का है वो। He never likes to tell a lie, उसे झूठ बोलना पसंद नहीं है। He never believes in cheating people, लोगों को कभी वो धोखा नहीं देता है। He is honest and fair, ईमानदार है और अच्छे चरित्र वाला है। He is considerate, वह विचारशील है, ठीक है, हर बार में अच्छे तरीके से सोचता है तो कह सकते हैं कि वह विचारशील है। He does good to all, वह हमेशा सभी के साथ अच्छा करता है, सभी की भलाई करता है। He never expect returns for what he does to others, और जो लोगों की वो मदद करता है तो उसके बदले में वो किसी भी चीज़ की आशा नहीं करता है, तो बिना किसी लालच के वह लोगों की मदद करता है। He always looks happy and cheerful, हमेशा वो खुश और आनंदित दिखाई देता है। He is kind and gentle, तो वह दयालु और सज्जन है। उसके बाद हॉबीज के बारे में बताना, शौक के बारे में, तो he has many hobbies, तो उसके बहुत सारे शौक हैं। He sings and paints well, वह अच्छा गा भी लेता है और अच्छी तरीके से पेंटिंग भी करता है। ऑन the play ground, खेल के मैदान में, we play games together, हम लोग साथ साथ खेलते हैं। We play hockey, हम हॉकी खेलते हैं, फुटबॉल फुटबॉल खेलते हैं, बास्केटबॉल और बास्केटबॉल खेलते हैं। Aryan is good at cricket, Aryan जो है लेकिन वो क्रिकेट में बहुत ही अच्छा है, इसीलिए क्या है, he is the captain of school cricket team, school की जो क्रिकेट टीम है उसका वो कैप्टन है। क्या है? Captain. He is also much fond of reading biography of great man, ठीक है, यहाँ पर फुल स्टॉप लगा लेंगे, शायद छोटा है, टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। और वो महान लोगों की जीवनी पढ़ने का भी उसे काफ़ी शौक है।
कंक्लूजन, निष्कर्ष उसके बाद में I am fortunate, मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ टू हैव ए फ्रेंड, कि मुझे एक मित्र मिला है अपने जीवन में लाइक आर्यन, आर्यन की तरह। तो आर्यन की तरह अपने जीवन में एक मित्र को पाकर मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ। He wants to become an IAS officer, वो एक आईएएस अधिकारी बनना चाहता है। May God grant him his wish one day, तो भगवान उसकी इच्छा एक दिन जरूर पूरी करें। And then I shall be the happiest man on earth, तब जाकर मैं पृथ्वी पर सबसे सुखी व्यक्ति, सुखी, सबसे खुश व्यक्ति, सबसे खुश व्यक्ति हो पाऊंगा। यानी कि अगर उसका सपना पूरा हो जाएगा आईएएस बनने का, तो सबसे ज़्यादा खुशी किसे होगी? मुझे होगी। He rules in my heart, वह मेरे दिल में निवास करता है, ठीक है। I love him more than my life, मैं उसे अपने जीवन से भी ज़्यादा प्रेम करता हूँ। I am proud of my friend, मुझे अपने मित्र पर बहुत ही ज़्यादा गर्व है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आया होगा और इस तरीके का वीडियो या इस तरीके का ऐसे आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो इसमें जो बातें, इसमें जो लाइनें लिखी गई हैं वो अच्छी तरीके से बहुत ही सोच समझ कर और बहुत ही ईजी तरीके से, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में लिखी गई हैं, ताकि हर एक बच्चे को अच्छे तरीके से याद हो सके और उसकी अच्छे तरीके से समझ में आ सके, ठीक है। तो आप लोग इसको अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा। अगर फिर भी कहीं पर कुछ समझ में नहीं आता है, कोई डाउट रह जाता है, तो वीडियो को वापस फिर से देखिए, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए और अच्छी तरीके से इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो आज के टॉपिक में इतना ही। कल के वीडियो में मिलते हैं एक नए ऐसे के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।